नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel AAJ study official पर। तो आज हम बात करेंगे झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 के नतीजों की। तो दोस्तों, इस चुनावों में झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेतृत्व वाले इंडी गठबंधन ने बहुमत का जादुई आंकड़ा पार कर लिया है। मुख्यमंत्री hemant soren की सरकार सत्ता में वापसी करती नजर आ रही है। वहीं दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाला एनडीए गठबंधन विपक्ष में ही सीमित रह गया है। तो आज अपनी इस वीडियो में हम डिटेल से समझेंगे झारखंड चुनाव के मुख्य मुद्दे और पार्टियों की रणनीति के बारे में। साथ ही hemant soren की जीत के बड़े कारणों के बारे में भी हम बात करेंगे। और इसके अलावा दोस्तों, महिलाओं और आदिवासी वोटर्स की इस चुनाव में क्या भूमिका रही, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। एनडीए की हार के पीछे के कारणों की और अंत में इस चुनाव के भविष्य की राजनीति पर क्या असर पड़ेगा, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 2024 के विधानसभा चुनावों में मुकाबला मुख्य रूप से दो पार्टीज के बीच में था, india alliance और एनडीए। अब india alliance का नेतृत्व hemant soren की झारखंड मुक्ति मोर्चा कर रही थी, जिसमें कांग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल और वामपंथी पार्टियां भी शामिल थी। और दूसरी तरफ दोस्तों एनडीए का नेतृत्व बीजेपी कर रही थी, जिसमें ऑल झारखंड स्टूडेंट्स यूनियन और लोक जनशक्ति पार्टी जैसे छोटे दल भी शामिल थे। अब एनडीए ने अपने प्रचार अभियान को घुसपैठिए जैसे मुद्दों पर केंद्रित रखा। वहीं india alliance ने स्थानीयता, आदिवासी अधिकार और महिलाओं के लिए आर्थिक योजनाओं पर जोर दिया। चलिए अब बात करते हैं hemant soren के जीत के कारणों की। तो दोस्तों hemant soren की जीत के पीछे कई कारण हैं जिन पर चर्चा करना बेहद जरूरी है। सबसे पहले बात करते हैं 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति की। तो दोस्तों hemant soren ने 1932 के खतियान, जिसको भूमि रिकॉर्ड बोला जाता है, उसके आधार पर स्थानीय नीति का विधेयक लाकर झारखंड के मूल निवासियों को विशेष अधिकार दिलाए थे। अब ये कदम जनता को इमोशनली उनसे जोड़ने में कामयाब रहा, जो बीजेपी के घुसपैठिए वाली रणनीति पर भारी पड़ा। इसके अलावा दोस्तों महिला सशक्तिकरण योजनाएं, वोटर्स को लुभाने के लिए हेमंत सरकार ने मैया सम्मान योजना लागू की। इसमें 19 से 50 साल की महिलाओं को हर महीने 1000 रुपए की आर्थिक मदद दी गई। इस योजना का असर ग्रामीण और आदिवासी इलाकों में काफी ज्यादा देखने को मिला। बीजेपी की गोगो दीदी योजना का वादा उतना प्रभावी नहीं रहा, क्योंकि जनता को मौजूदा योजना पर भरोसा था। इसके अलावा दोस्तों आदिवासी समुदाय से जुड़ाव, hemant soren खुद एक आदिवासी नेता हैं और उनकी पार्टी का आधार भी आदिवासी समुदाय है। जब hemant soren पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे तो उनके समर्थकों ने इसे राजनीतिक साजिश के रूप में देखा। अब इस इमोशनल जुड़ाव ने आदिवासी और ग्रामीण वोटरों को india alliance के पक्ष में गोलबंद कर दिया। इसके अलावा दोस्तों पुरानी पेंशन योजना की बहाली, अब राज्य कर्मियों के लिए पुरानी पेंशन योजना की बहाली हेमंत सरकार का एक और लोकप्रिय फैसला था। ये कदम सरकारी कर्मचारियों और उनके परिवारों को लुभाने में कामयाब रहा। इसके अलावा दोस्तों स्थानीय बनाम बाहरी नेता, बीजेपी ने अपने प्रचार अभियान में शिवराज सिंह चौहान और हिमंत बिस्वा शर्मा जैसे बाहरी नेताओं पर भरोसा जताया, लेकिन झारखंड के स्थानीय मुद्दों को समझने और जनता से जुड़ने में ये नेता विफल रहे। hemant soren ने इस बात को अपने भाषणों में बार बार उठाया था, जिससे जनता का रुझान इंडी ब्लॉक की ओर बढ़ा। अब ये तो हुई दोस्तों india alliance की जीत की बात। एक नजर डालते हैं एनडीए के हार के कारणों पर। तो दोस्तों बीजेपी और एनडीए की हार के पीछे कई महत्वपूर्ण कारण रहे। सबसे पहले स्थानीयता का मुद्दा। रघुवर दास सरकार के समय लागू की गई स्थानीयता की नीति से जनता नाराज थी। ये मुद्दा 2019 में भी बीजेपी की हार का कारण बना था और इस बार भी वही स्थिति रही। इसके अलावा दोस्तों जमीनी स्तर पर संगठन की कमजोरी। एनडीए के सहयोगी दल जैसे कि आजसू जमीनी स्तर पर कमजोर साबित हुए। आजसू प्रमुख सुदेश महतो खुद अपनी सीट सिल्ली से पीछे चल रहे हैं। बीजेपी का संगठन भी आदिवासी इलाकों में अपनी पकड़ बनाने में विफल रहा। इसके अलावा दोस्तों मजबूत स्थानीय नेतृत्व की कमी। बीजेपी के पास hemant soren जैसा कोई मजबूत स्थानीय चेहरा नहीं था। प्रचार अभियान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अन्य बड़े नेताओं ने हिस्सा लिया, लेकिन इससे वोटर्स इमोशनली उनसे कनेक्ट नहीं कर पाए। अब बात करें अगर महिलाओं और आदिवासियों की, तो दोस्तों झारखंड की राजनीति में महिलाओं और आदिवासियों की भूमिका हमेशा अहम रहती है। इस बार भी करीब 50% महिला वोटर्स ने मैया सम्मान योजना को देखते हुए hemant soren का साथ दिया। इसके अलावा आदिवासी समुदाय ने बीजेपी के घुसपैठिए वाली रणनीति को खारिज करते हुए india alliance को समर्थन दिया। अब अगर बात करें दोस्तों फ्यूचर की, तो झारखंड विधानसभा चुनाव के नतीजों का असर राष्ट्रीय राजनीति पर भी पड़ सकता है। इंडी ब्लॉक की ये जीत 2024 के लोकसभा चुनावों से अपने विपक्षी दलों का मनोबल बढ़ाएगी। वहीं बीजेपी के लिए यह एक संकेत है कि स्थानीय मुद्दों और नेतृत्व को प्राथमिकता दिए बिना चुनाव जीतना मुश्किल होगा। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या झारखंड के ये नतीजे 2029 के लोकसभा चुनावों को प्रभावित करेंगे? अपने विचार हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, अपनी राय हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.